नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। आज हम आपको नाखून खाने की आदत से निजात पाने के लिए कुछ घरेलू तरीकों के बारे में बताएंगे। कई लोगों की आदत होती है कि वह या तो कुछ सोचते हैं या फिर फ्री होकर अपने नाखून को चबाने लगते हैं, लेकिन आप जानते हैं कि आपकी कितनी बीमारियों को दावत दे रहे हैं आप। इसके साथ-साथ जिस तरह आपके नाखून बढ़ते हैं, आपके नाखून चबाने से वह टिश्यू नष्ट हो जाते हैं, जिससे आपके नाखून दोबारा नहीं बढ़ सकते हैं। इतना ही नहीं, कई बार तो इन आदत के कारण आपको दूसरों के सामने शर्मिंदा भी होना पड़ता है। अगर आप चाहते हैं कि इस आदत से छुटकारा पा लिया जाए तो उसके लिए आज हम आपको कुछ घरेलू नुस्खों के बारे में बताएंगे, जिन्हें अपनाकर आप नाखूनों को चबाना छोड़ देंगे। सबसे पहले एक निवेदन उन सभी दर्शकों से जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं, कृपया हमारे चैनल की सदस्यता को ज़रूर ले लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज़ देख पाएँ और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। साथ ही सही जानकारी के लिए इसे अंत तक ज़रूर देखिएगा। हफ्ते में दो बार घर पर या फिर स्पेशलिस्ट से नाखूनों की सफाई कराइए। नाखूनों की सफाई रखने से उन्हें चबाने की इच्छा में भी कमी आती है। नाखून बढ़ने से पहले उनकी नियमित छटाई करते रहें। नाखून छोटे रखने से उन्हें चबाने में तकलीफ होगी और उनमें मैल भी जमी नहीं होता है। कुछ लोग उंगलियों पर करेले, नीम का रस, सिरका या सॉस जैसे अप्रिय स्वाद वाली चीज़ें भी लगाते हैं, इससे भी उनको फ़ायदा होता है। अगर आप नाखून चबाने की आदत पर काबू पाने में नाकाम हो रहे हैं तो बाज़ार में मिलने वाले नकली नाखून भी उंगली पर आप लगा सकते हैं। इनका उपयोग करने से धीरे-धीरे आपकी आदत छूट जाएगी। आप चाहें तो ग्लव्स पहनकर भी इस आदत से छुटकारा पा सकते हैं। ज़्यादातर बच्चे या बड़े नाखून तब चबाते हैं जब वह खाली होते हैं। जब भी आपके पास खाली वक्त हो तो आपको किसी कार्य में खुद को व्यस्त कर देना है, इससे आपको फ़ायदा होगा। अगर आपको कुछ चबाने की इच्छा हो रही है तो आप कुछ गाजर या सेब का इस्तेमाल कर सकते हैं। ऐसे में आपको नाखून चबाने की आदत छूट जाएगी। आप चाहें तो लहसुन की कलियों को नाखून और उंगली पर घिसकर लगा सकते हैं। ऐसा करने से एक तीव्र गंध निकलेगी, जिसकी वजह से आपको नाखून चबाने की इच्छा नहीं होगी। और साथ ही लहसुन में एंटीबायोटिक गुण होता है, जिससे नाखून भी स्वस्थ रहते हैं।
तो दोस्तों, यदि आपको आज की हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। इसे देखने के लिए आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद।